हेलो दोस्तों, मैं धनंजय प्रताप सिंह। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आ चुका हूं भारतीय संविधान से संबंधित, क्योंकि जैसे SSC GD में इससे जुड़े हुए दो से तीन प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इसीलिए मैं ये इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आ चुका हूँ जिसमें आपके सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। इसमें मैं एक सौ एक क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने क्या किया है, बिल्कुल बेसिक से लेके हाई लेवल तक के क्वेश्चन रखे हैं, जो शुरुआत से लेके आखिरी तक। जैसे अगर आपको कुछ भी संविधान से संबंधित कुछ भी नहीं आता था, यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित कह सकते हो या पॉलिटी से संबंधित जो भी कुछ भी नहीं पता था, तो आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत कुछ इससे पता चल जाएगा और आपके दो क्वेश्चन तो यहाँ पे कंफर्म हो जाएंगे। इसलिए आप लोग पूरा वीडियो डेडिकेशन के साथ देखिए, कॉन्सेंट्रेशन के साथ देखिए, बिल्कुल अच्छे से देखिए। ये नहीं है कि आप सोचे थोड़ा सा देख ले फिर छोड़ दे, नहीं, पूरा वीडियो आपको देखना है शुरू से लेकर आखिरी तक। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और जो भी दोस्त हैं उन तक शेयर भी कर दीजिए। पहले सबसे पहले लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए। मैं रोज़ SSC GD से जुड़े हुए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आ रहा हूँ जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए तो क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। मैंने कोशिश की कि वन लाइनर लाने की, जिससे कि आपके कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस कवर हो सकें। तो देखिएगा, जैसे कि यहाँ पे आप क्वेश्चंस देख भी पा रहे होंगे, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ। चलिए, जैसे कि आप दिखाया जाए, भारतीय संविधान संविधान की पहली बैठक कब हुई थी? जो संविधान जो आपका गठित हुआ था, जो बन रहा था, उसकी पहली बैठक कब हुई थी? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में इसकी पहली बैठक हुई थी। अध्यक्ष बनाए गए थे, कौन बनाए गए थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा। अब देखिए, जब ये अस्थायी थे तो कोई एक स्थायी भी होगा। स्थायी अध्यक्ष कौन था, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके आगे क्वेश्चन वो आ भी रहा है, इसका आंसर तब तक आ जाएगा, लेकिन आप लोग पहले कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पे आ जाता है भारत सरकार का लेखांकन का कार्य कौन करता है? तो महालेखाकार करता है, ठीक है। कारगिल दिवस का गठन किस वर्ष हुआ? तो छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को ये हुआ था, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है क्वेश्चन, भारत सरकार का प्रथम विधिक सलाहकार कौन है, कौन होता है? तो महान्यायवादी होता है। कौन होता है? महान्यायवादी कह सकते हो, सरकार का वकील होता है। आता उद्देश्य का प्रस्ताव किसने प्रस्तुत की? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। आता है प्रधानमंत्री ने के कर्तव्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद में आता है? जो प्रधानमंत्री हैं उनके बारे में किस अनुच्छेद में बताया गया? तो अनुच्छेद अठहत्तर में बताया गया है। आता भारत के संविधान सभा के निर्माण का आधार क्या था? तो ये कैबिनेट मिशन योजना उन्नीस सौ छियालीस के अकॉर्डिंग वो सब कुछ किया गया था, कह सकते हो। यहाँ क्वेश्चन आ जाता है, प्रस्ताव में भारत शब्द कितनी बार उल्लेख हुआ है? जो प्रस्ताव है उसमें भारत का शब्द कितनी बार उल्लेख किया गया? तो दो बार किया गया है, ठीक है। प्रारूप समिति का गठन कब हुआ? तो उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था प्रारूप समिति का गठन। आता संविधान में भारत को क्या कहा गया है? जो संविधान है उसमें भारत को कहा क्या गया? राज्यों का संघ कहा गया है। क्या कहा गया है? राज्यों का संघ। यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है, भारत के संविधान को लागू कब किया गया? तो देखिए यहाँ पे आया लागू, तो ये छब्बीस जनवरी हो जाएगा। अगर यहीं पे क्वेश्चन आ जाए अंगीकृत कब किया गया, ये तो लागू है तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास आ रहा है। अगर यहीं पे कह दिया जाए भारतीय संविधान को अंगीकृत कब किया गया, लागू की जगह अंगीकृत आ जाए तो क्या हो जाएगा? तो छब्बीस नवंबर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास।
यहाँ पे आता है संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार के रूप में किस संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया गया? तो ये चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा खत्म कर दिया गया। मतलब पहले मौलिक अधिकार होता था संपत्ति का, लेकिन उसे फिर समाप्त कर दिया गया है, ठीक है। कौन से संशोधन के द्वारा? चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे आ जाता है कि मुस्लिम हेतु मुस्लिम हेतु पृथक निर्वाचन प्रणाली लागू की गई, माले मिंटो सुधार के द्वारा की गई थी, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है दसवीं अनुसूची का संबंध किससे, काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, दल बदल से है, यानी जो नेता लोग नहीं दल बदल लेते हैं उससे रिलेटेड ये आपका बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आता है कि <clears throat> उद्देश्य प्रस्ताव कब प्रस्तुत किया गया? तो ये तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को किया गया, ठीक है। पहले होता क्या था कि जैसे कोई किसी पार्टी से जीता, फिर वो जीतने के बाद दूसरी पार्टी शामिल हो जाता था। अभी इसी से जुड़े हुए कई सारे नियम बना दिए गए, अब ऐसा नहीं कर पाएगा। नगर पालिकाओं को संवैधानिक मान्यता किस संशोधन द्वारा प्रदान की गई? तो चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा प्रदान की गई। अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये अनुच्छेद 25 के अंतर्गत आता है, ठीक है ना, धार्मिक स्वतंत्रता का। और देखो अभी दो बार पूछा जा चुका है, अस्पृश्यता किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? तो सत्रह, ठीक है। अब ये भी अब पूछा जा सकता है धार्मिक स्वतंत्रता, ठीक है, ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हैं सारे। अब आता है पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? चौबीस अप्रैल को। भारत के संविधान को अंगीकृत करने की तिथि क्या है? तो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। देखिए इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, लेकिन अभी नहीं, तो एक दो दिन में आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम को सर्च कर लीजिए Mitexa के नाम से, या मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं Mitexa के नाम से, ठीक है। आता देश का एकमात्र निर्विरोध राष्ट्रपति कौन चुना गया? मतलब निर्विरोध राष्ट्रपति मतलब कह सकते हो <laughs> जिनके अपोजिशन में कोई भी खड़ा नहीं हुआ था। वैसे तो देखा जाए राजेंद्र प्रसाद भी है, लेकिन इसके जब वो तो पहली बार हुआ था ऐसा, ठीक है। लेकिन कह सकते हो ये बाद में जब चुनाव होने लगे, कई सारी बातें होने लगी, एक कह सकते हो सिस्टमेटिकली जब चुनाव होने लगा, तो इसका आंसर हो जाएगा नीलम संजीव रेड्डी, ठीक है ना। आता प्रारूप समिति को कब पारित किया गया? तो तेईस फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को, ठीक है। आता पॉकेट बी टू बीटो जे मतलब कह सकते हैं जे बीटो, ठीक, जे बी वैसे लिखा है, जे बीटो होना चाहिए। इस्तेमाल किस राष्ट्रपति ने किया? तो ज्ञानी जैल सिंह ने। एक प्रस्ताव था, उससे उन्होंने क्या किया था, प्रस्ताव पारित ना करके उन्होंने अपनी जेब में रख लिया था, तो तब से इसका नाम पॉकेट बीटो के जाने लगा। यहाँ पे आता है उद्देश्य प्रस्ताव कब पारित किया गया? तो बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस का आंसर सही हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे आता भारत जनहित याचिका बाद के जनक कौन है? यानी जनहित याचिका बाद का मतलब क्या हुआ, कई ऐसी कई ऐसी बातें होती हैं, समस्याएं होती हैं जो सभी के लिए होती हैं, ठीक है ना। तो उसी से रिलेटेड याचिकाएं लगती हैं, जनहित याचिकाएं, तो ये पी एन भगवती ने इसको प्रारंभ किया था, तो इसीलिए इन्हें जनक भी कहा जाता है। यहाँ पे आता है कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे, कौन बने? देखो अभी पहले अस्थायी था ना, आपने देखा होगा सच्चिदानंद सिन्हा थे, अब कौन है? राजेंद्र प्रसाद हैं। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को बनाए गए थे। वो अस्थायी क्यों बनाए गए थे? वो सबसे बुजुर्ग थे, तब तक राजेंद्र प्रसाद जब तक नहीं बनाए जा रहे थे तब तक उनको बना दिया गया था, इसीलिए।
अतः संयुक्त संयुक्त उच्च न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? तो संसद के द्वारा की जाती है। अतः प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये क्या हो जाएगा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हो जाएगा, ठीक है ना। अतः संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन थे? तो एच सी मुखर्जी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एच सी मुखर्जी, इसका आंसर सही हो जाएगा। अतः कैबिनेट मिशन के संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी कितनी निर्धारित की गई? जो कैबिनेट मिशन था संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी की गई? तीन सौ नवासी निर्धारित की गई थी। अब यहाँ तक संविधान संशोधन प्रक्रिया कहाँ से ली गई? तो दक्षिण अफ्रीका से ली गई। जो संविधान संशोधन की प्रक्रिया है कहाँ से ली गई? दक्षिण अफ्रीका से। अब देखिए कई सारे ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं किस देश से क्या लिया गया, ठीक है ना। तो अब क्वेश्चन आ जाता है संघात्मक व्यवस्था जो थी, ठीक ना, सॉरी आपातकालीन उपबंध होते हैं वो कहाँ से लिए गए? तो आपके जर्मनी से लिए गए, ठीक है ना। ठीक, आपातकालीन जो कह सकते हो जर्मनी से, जर्मनी वाइमार से कह सकते हो। और मूल कर्तव्य कहाँ से लिए गए? तो रूस से लिए गए हैं, ठीक है ना। मूल अधिकार या मौलिक अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? तो अमेरिका से लिए गए हैं, ध्यान रखिएगा ये। अमेरिका से क्या क्या लिया गया? सर्वोच्च न्यायालय की जो न्यायिक पुनर्वलोकन जो होती है, ठीक है ना, या कह सकते हो न्यायपालिका की जो स्वतंत्रता होती है वो वहीं से लिया गया, ठीक है ना। तो और उपराष्ट्रपति पद और राज्यसभा का पद जो होता है वो भी अमेरिका से लिया गया है, ठीक। चलिए, अतः मूल कर्तव्य किस किसके अनुशंसा पर जोड़े गए? तो सरदार पूर्ण सिंह के अनुशंसा पर जोड़े गए। आता है देखिए यहाँ पे बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्ताव में, सॉरी प्रस्तावना में कितने शब्द जोड़े गए? तो कौन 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 से बाद में जोड़े गए? समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष एवं एकता और अखंडता, ये जोड़े गए थे। संविधान में समवर्ती सूची का प्रावधान कहाँ से लिया गया? तो ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया। समवर्ती सूची का प्रावधान कहाँ से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया से। अतः मूल कर्तव्य किसके संविधान, सॉरी किसके संविधान से मिल लिए गए, सॉरी मूल कर्तव्य जो थे किसके संविधान से लिए गए? तो भूतपूर्व सोवियत संघ, मतलब भूतपूर्व मतलब जो पहले का रूस था उससे लिए गए, ठीक है। आता है कि ग्यारहवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन के द्वारा जुड़ी हुई है? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जुड़ी हुई है। कौन सी? ग्यारहवीं अनुसूची, ठीक है। अच्छा ये बताइए भारत टोटल कितनी अनुसूचियां हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अतः मूल कर्तव्यों को किस भाग तथा अनुच्छेद में डाला गया? तो ये अनुच्छेद इक्यावन ए तथा भाग चार ए में डाला गया। अतः दसवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई? तो वो बानवे संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई। कौन सी, कितनी, कौन सी अनुसूची? दसवीं अनुसूची संविधान संशोधन द्वारा कब कब जोड़ी गई? उन्नीस सौ पिचासी। क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है कि जो दसवीं अनुसूची है वो कब जोड़ी गई, तो ये भी देखिए, तो कब जोड़ी गई? उन्नीस सौ पिचासी में। और कौन से संविधान संशोधन के द्वारा? बावनवें संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है। भारतीय संविधान की अनुसूचियां, अनुसूचियों की संख्या कितनी है? तो कितनी संख्या? बारह अनुसूची, बारह है, ठीक ना। अनुसूचियों की संख्या कितनी हो जाएगी? बारह, इसका आंसर सही हो जाएगा। यहाँ पे किस सूची में पंचायती राज व्यवस्थाओं को का वर्णन किया गया? जो पंचायती राज व्यवस्था है किसके अनुसूची के अंतर्गत किया गया? तो ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत इसका वर्णन किया गया, ठीक है। अतः भारत की बाईस भाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में मिलता है? तो आठवीं अनुसूची मिलता है। जो बाईस भाषाएं, बाईस भाषाएं किसमें मिलता है? आठवीं अनुसूची में। आपने देखा भी होगा, अभी मैं देख रहा था जो बिहार के हैं तेजू भैया है, कहते लोग तेजू भैया तेजू भैया कहते, तेज प्रताप जी जो हैं, तो उनसे पूछा गया था कि जो भारत, जो बिहार की लैंग्वेज है, भोजपुरी है, उसको आठवीं अनुसूची में जोड़ना चाहिए कि नहीं जोड़ना चाहिए। तो ठीक है ना, तो ये वहाँ के वो कहने लगे आठवीं अनुसूची में क्यों जोड़ना चाहिए, पहले नंबर पे जोड़ना चाहिए, पहले नंबर पे जोड़ना चाहिए। तो वो समझ नहीं पाए थे क्या बात है, आठवीं अनुसूची है तो वो तो होएगी। वो कहने लगे नहीं, भोजपुरी जो बिहार की भाषा है वो तो पहले नंबर पे होनी चाहिए, यहाँ पे आठवीं अनुसूची की बात चल रही थी, वो पहले नंबर कह रहे थे, तो वो समझ नहीं पाए थे। खैर बड़ा उसे ट्रोल भी किया गया था, आपने देखा था कमेंट वीडियो में, वो वीडियो देखा था कि नहीं, तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे आता है बावनवे सॉरी बानवे संविधान संशोधन द्वारा कौन कौन सी भाषाएं जोड़ी गई, तो बोडो, डोगरी, मैथिली, संताली, ये ट्रिक है, बी डी एम एस, ये ट्रिक होती है, बी से बोडो, डी से डोगरी, एम से मैथिली, एस से संथाली, ठीक है। अतः केंद्र तथा राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा किस अनुसूची के अंतर्गत किया जाता है, किस अनुसूची के अंतर्गत किया जाता है, तो सातवीं अनुसूची के अंतर्गत किया जाता है। क्या केंद्र तथा जो राज्य हैं इनके बीच जो शक्तियाँ होती हैं अलग अलग होती हैं, कुछ कुछ चीज़ें देखा होगा राज्य के अंतर्गत आती हैं, कुछ कुछ केंद्र के अंतर्गत आती हैं, तो उनका जो है तो सातवीं अनुसूची के अंतर्गत बंटवारा किया गया है। अतः अवशिष्ट शक्तियों को केंद्र को सौंपने का लक्षण लिया गया, तो कनाडा के संविधान से लिया गया, ठीक ना जी, कनाडा से कॉपी किया गया कह सकते हो। अतः सातवीं अनुसूची में किस प्रकार की अनुसूचियों का वर्णन किया गया, ये राज्य सूची, समवर्ती सूची, ठीक ना, और संघ सूची, ठीक ना, ये संघ सूची एक अलग होगी, तीन सूची होती है ना, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो संघ सूची क्या होती है, जो केंद्र सरकार के द्वारा चलती है, राज्य सूची जो राज्य सरकार के द्वारा चलती है, समवर्ती का मतलब जो दोनों के द्वारा चलती है, मिल के चलती है, ठीक है। अब ये देखिए पचासवां क्वेश्चन आ जाता है आपके सामने, क्या आ जाता है कि किस अधिनियम द्वारा भारत का गवर्नर जनरल पद सृजित किया गया, तो 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा ये पद सृजित किया गया। अब ये 50 हो चुके हैं क्वेश्चन, देखिए 50 आधा पड़ाव आप पार कर चुके हैं। कितने लोग यहाँ तक रहे जरूर लिखें, जो लोग यहाँ तक आ चुके तो वो 50 लिखें कमेंट बॉक्स में, जिससे कि मुझे पता लग जाएगा कि इतने लोग यहाँ तक आए और यहाँ तक अभी पढ़े हैं। चलिए आधे क्वेश्चन हो चुके हैं, आधे क्वेश्चन और हम लोग अभी आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जो क्वेश्चन हैं। यहाँ पे आ जाता है कि किस अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों तथा अनुसूचित जनजाति के बारे में वर्णन किया गया, तो पांचवी अनुसूची में ऐसा वर्णन किया गया किसके द्वारा, जो आपकी अनुसूची अनुसूचित जाति हैं और अनुसूचित क्षेत्र हैं, उन पांचवी अनुसूची में उसको दिखाया गया है। आता है कि भारत के प्रथम वायसराय कौन थे, तो लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक, कौन थे, लॉर्ड कैनिंग। दल बदल विधेयक से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किस अनुसूची के अंतर्गत आता है, तो दसवीं अनुसूची के अंतर्गत आता है, ठीक है, यह भी हम लोग पढ़ भी चुके हैं। आता है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों बच्चे को कारखाने में काम नहीं कर सकते, यानी जो बच्चे हैं कारखाने में काम नहीं कर सकते, किस अनुच्छेद के द्वारा कहा गया है, या कह सकते हो किस अनुच्छेद में इसके बारे में वर्णन किया गया है कि जो चौदह वर्ष से कम के बच्चे वो काम नहीं कर सकते कारखाने वगैरह में, तो अनुच्छेद चौबीस में ऐसा बताया गया है। आता वायसराय का पद कब सृजित किया गया, ये कब से चालू हुआ, तो अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत वायसराय का पद सृजित किया गया। हम भारत के लोग जैसी शब्दावली का उल्लेख संविधान में कहाँ पर किया गया, ये कहाँ लिखा हुआ है, हम भारत के लोग कहाँ पे लिखा है, तो संविधान में प्रस्तावना में लिखा है, शुरुआत में जो है उसी में लिखा हुआ है ये हम भारत के लोग।
जब आप देखोगे तो उसमें ये मिलेगा लिखा हुआ। अतः न्यायिक समीक्षा की अवधारणा कहाँ से ली गई? तो ये अमेरिका से ली गई। कहाँ से ली गई? अमेरिका से। बंगाल के पहले गवर्नर कौन थे? तो वारेन हेस्टिंग। ये देखो SSC GD के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ये समझ लीजिए। SSC GD में जो भी इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ, तो आप लोग ये बिल्कुल सही से तैयार कर लीजिए, ठीक है ना। बंगाल के पहले गवर्नर कौन है? तो वारेन हेस्टिंग हो जाएगा। राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत, सॉरी अनुच्छेद द्वारा दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है, यानी कि दोनों को बुला सकता है। कौन से? राज्यसभा और विधान, सॉरी लोकसभा, ठीक है ना, राज्यसभा और लोकसभा। तो अनुच्छेद 108 के अंतर्गत, ठीक है ना, राज्यसभा और लोकसभा दोनों को बुला सकता है, ठीक है। अतः सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो हीरालाल जी कानिया थे। कौन थे? हीरालाल जी कानिया। अतः भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो उन्नीस सौ पचानवे का भारतीय शासन अधिनियम भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत है। अतः पंचायती राज संस्थाओं का संवैधानिक मानता हेतु कि, किस समिति ने सिफारिश की? तो लक्ष्मीमल सिंघवी ने की। किसने की? लक्ष्मीमल सिंघवी ने। अतः उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम को किसने दासता का अधिकार पत्र कहा? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा। किसने कहा? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। अतः संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो सर बी एन राव थे। कौन थे? Sir B N Rao. देखिए ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, आप लोग बिल्कुल अच्छी तरीके से देखते रहिए वीडियो को, और आप हेडफोन लगा के सुन सकते हैं, नोट भी कर सकते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं यहाँ पे, जिससे कि आप बाद में रिवीजन कर सकें। अतः विधि दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 नवंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को, ठीक है। मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो यह है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। कब है? यह अनुच्छेद तीन सौ बावन में आता है। मंत्रिमंडल का जो उल्लेख है तीन सौ बावन के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। प्रथम बार राष्ट्रीय ध्वज कब फहराया गया? तो 26 जनवरी 1930 को। कब फहराया गया? 26 जनवरी 1930 को फहराया गया। अतः शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा का प्रतिबंध किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है? तो अनुच्छेद 28 के तहत इसका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। अब आता है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा हुई? तो लाहौर के उन्नीस सौ उनतीस वाले जो संविधान अधिवेशन है, सॉरी संविधान संशोधन नहीं, ये गलत हो जाएगा, अधिवेशन, ठीक है ना, अधिवेशन जो ये हुआ था तो पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी, ठीक है। अतः मतदाता की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष के संविधान संशोधन के द्वारा की गई। तो ये किया गया इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी। पहले क्या था, 21 वर्ष के लोग वोट डाल पाते थे, 18 वर्ष के नहीं डाल पाते थे, तो लेकिन ये संविधान संशोधन के बाद से अब ये हो गया है, ठीक है। अतः डॉक्टर भीमराव अंबेडकर किस प्रदेश के संविधान सभा के सदस्य थे? मतलब चुनाव हुए थे तो कौन से संविधान सभा के सदस्य बन के आए थे? तो मुंबई के बन के आए थे। कहाँ के? मुंबई के। अतः राष्ट्रीय ध्वज ध्वज की डिजाइन किसने तैयार की? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, पिंगली वेंकैया ने की। किसने की? पिंगली वेंकैया ने। अतः आधुनिक भारत का मनु किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को, ठीक है। उन्होंने मनुस्मृति को जला भी दिया था।
अब यहाँ पे आता है दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को बुला सकता है, ये तो हम लोग अभी डिस्कस कर चुके हैं, तो राष्ट्रपति बुला सकता है, यानी राज्यसभा और लोकसभा दोनों बुला सकता है। भारत में प्रथम आप चुनाव कब हुए? तो उन्नीस सौ इक्यावन से बावन में हुए। देखिए पहले क्या था, कोई भी आम नागरिक वोट नहीं डाल सकता था, लेकिन फिर ये उन्नीस सौ इक्यावन से बावन यानी कह सकते हो इक्यावन से चालू हो गया, हर कोई वोट डाल सकता था। अतः अब, अब हम लोग तो डालते ही हैं अठारह साल से जो भी ऊपर का है। नवी यानी नाइन्थ अनुसूची किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई? तो प्रथम संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई। कब? उन्नीस सौ इक्यावन में पहला संविधान संशोधन हुआ था। अभी कितनी अनुसूचियां हैं? अभी बारह अनुसूचियां हैं, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे आता है कि संविधान संशोधन द्वारा प्रस्ताव में, प्रस्तावना में संशोधन किस संशोधन के द्वारा किया गया, ठीक ना। प्रस्ताव में जो संशोधन था कौन से संविधान संशोधन के द्वारा किया गया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा <clears throat> किया गया, ठीक है। आता है कि शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद तेईस से चौबीस के अंतर्गत आता है, ठीक है ना, अनुच्छेद तेईस से चौबीस के अंतर्गत। मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। और मूल कर्तव्य रूस से लिया गया, हमने आपको बताया था। आता है किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी दर्जा मिला? तो उनहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा मिला। अतः ईस्ट इंडिया कंपनी के शासक शासन का अंत किस अधिनियम द्वारा किया गया? तो अठारह सौ अट्ठावन के शासन, भारतीय शासन को अधिनियम था उसके द्वारा अंत किया गया। यहाँ पे आता है जो ईस्ट इंडिया कंपनी था उसका शासन, ठीक है ना, पहले ईस्ट इंडिया कंपनी कर रही थी शासन। यहाँ बता लेख लोक लेखा समिति के कितने और किस सदन में सदस्य होते हैं? तो लोक लेखा समिति के दो बाईस सदस्य होते हैं, दो लोकसभा से होते पंद्रह और राज्यसभा से होते सात, तो कितने हो गए? पंद्रह प्लस सात हो जाएंगे बाईस, तो इसका आंसर बाईस हो जाएगा, ठीक है। अतः राष्ट्रीय आपातकाल आपात सॉरी राष्ट्रीय आपात किस किसमें कौन सा अनुच्छेद का निलंबन होता है, हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कहा गया राष्ट्रीय आपात में कौन सा अनुच्छेद का निलंबन हो जाता है, ठीक ना, हो जाता है ये लिखा है, ठीक है ना, तो उन्नीस हो जाएगा, ठीक, अनुच्छेद उन्नीस। संसद की प्रथम बैठक कब हुई? तो तेरह से उन्नीस सौ बावन में हुई, ठीक ना, तेरह से उन्नीस सौ बावन में। कौन अपने पद की शपथ नहीं लेता है? तो लोकसभा अध्यक्ष नहीं लेता है। कौन नहीं लेता है? लोकसभा अध्यक्ष अपने पद की शपथ नहीं लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन निकालते हैं, ये देखिए थोड़ा सा, चलिए। तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के समय देश के प्रधानमंत्री कौन थे? तो पीवी नरसिम्हा राव थे। कौन थे? नरसिम्हा राव। ये तो क्वेश्चन आज भी आया था, ये संविधान संशोधन के समय ऐसे पूछा दिया जाता है कौन थे, ठीक ना।
भारत का राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो अनुच्छेद बावन के अंतर्गत आता है। भारत का जो राष्ट्रपति है अनुच्छेद बावन के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। महाभियोग की प्रक्रिया उल्लेख किस अनुच्छेद में? तो अनुच्छेद इकसठ में है ये, ठीक है, अनुच्छेद इकसठ में। अब आता है भारत का उपराष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत आता है, ठीक है ना, जो उपराष्ट्रपति है, ठीक, उपराष्ट्रपति तिरसठ के अंतर्गत आता है, ठीक, और राष्ट्रपति बावन के अंतर्गत आता है, आप लोग पढ़ चुके हैं। आता है भारतीय संविधान का मैग्ना कार्टा किस भाग को कहा जाता है? तो भाग तीन को कहा जाता है। इसमें क्या है? मौलिक अधिकार दिए गए हैं, ठीक ना, भाग तीन में। धन विधेयक को संसद के किस सदन में पेश किया जाता है? तो लोकसभा में किया जाता है, ठीक है ना, धन विधेयक है जो इसे लोकसभा में पेश किया जाता है। अतः डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस अधिकार को भारतीय संविधान की आत्मा कहा? किसे भारतीय संविधान की आत्मा कहा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने? तो संवैधानिक संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यानी कि अनुच्छेद बत्तीस को उन्होंने कहा। क्या कहा? भारतीय संविधान की आत्मा का अनुच्छेद बत्तीस को पूछ दिया जाता है कि किस अनुच्छेद को भारतीय संविधान की आत्मा का अंबेडकर जी ने, तो बत्तीस को, ठीक है। अतः किस संशोधन द्वारा संपत्ति के मूल अधिकार को एक कानूनी अधिकार बनाया गया? तो ये देखो हम लोग अभी डिस्कस कर चुके हैं, चवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ उन्यासी। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। अतः केंद्र और राज्य के बीच संबंध देखो ये तो आप लोग पढ़ ही चुके हैं, कहाँ से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया। अच्छा ये पढ़ा नहीं है, क्या शायद कुछ और क्वेश्चन था। तो जो राज्य और केंद्र के बीच की जो शक्तियाँ होती हैं उनके बीच में आपस में जो मेल जोल होता है वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया, ठीक है ना, कॉपी किया गया है। अतः संस, राष्ट्रपति संसद में कितने सदस्य को मनोनीत कर, कर सकता है? तो चौदह लोगों को, सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। राज्यसभा में बारह लोगों को, लोकसभा में दो लोगों को कर सकता है, ठीक है ना। अब आता है कि प्राकलन समिति में कितने और किस सदस्य सदन के सदस्य होते हैं? तो लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं। कितने होते हैं? लोकसभा के तीस सदस्य। आता धन विधेयक किस अनुच्छेद में उल्लिखित है? तो ये अनुच्छेद एक सौ दस में उल्लिखित है। किसमें? अनुच्छेद एक सौ दस में। आता प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। कौन थे? प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। आता है संसद में धन विधेयक को प्रस्तुत करने के पूर्व किसकी अनुमति आवश्यक आवश्यक होती है? जो धन विधेयक होता है मतलब प्रस्तुत करने से पहले राष्ट्रपति की अनुमति जरूरी होती है। आता भारत के कितने राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए? तो दो राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए, एक तो है एन संजीव रेड्डी निर्विरोध चुने गए और राजेंद्र प्रसाद चुने गए, ठीक है ना, निर्विरोध दो लोगों को निर्विरोध चुना गया था, ठीक है। तो देखिए ये आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो मैं आपके लिए लेके आया था। बस आपसे एक रिक्वेस्ट रहती है कि आप लोग इस चैनल को, Mitexa यूट्यूब चैनल को लाइक करिएगा और शेयर भी करिए, ठीक है ना। इस जो वीडियो है इसे लाइक ज़रूर करिएगा, एक लाइक करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। जितने भी लोग हैं लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कैसी आपको वीडियो लगी। और ये पढ़ के चले जाइए, आपको एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन मिल जाएंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये जो मैं लेके आया हूँ। और मैं इस तरीके से कई सारे टॉपिक और भी लेके आता हूँ, मैं लेके आ भी रहा हूँ और भी आगे लेके आता रहूँगा।
जिससे आपकी अच्छी तैयारी हो सके और अच्छे से आप लोग पढ़ सकें, ठीक है। बस आप लोग शेयर करेंगे, लाइक करेंगे तो, तो ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी। और ये SSC GD का जो एग्जाम चल रहा है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है SSC GD का एग्जाम। ऑल शिफ्ट का मैं रिव्यू भी कर रहा हूँ, एनालाइज कर रहा हूँ जितने भी एग्जाम हो रहे हैं, और अच्छी तरीके से आप देख भी रहे हैं, तो उनको ज़रूर ज्वाइन करिए। और मैंने टेस्ट सीरीज लॉन्च की है, वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, उस ऐप पर जाके टेस्ट सीरीज में भी पार्टिसिपेट करिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए all the best, thank you, जय हिंद, जय भारत।